एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube channel the focus trader में। तो I hope, आशा करता हूँ आप काफ़ी अच्छे होंगे। Let's see, जानते हैं सिल्वर के बारे में कि सिल्वर के अंदर किस तरह से मूवमेंट बना हुआ है और किस तरह से यहाँ पे आप सिल्वर के अंदर ट्रेड बना सकते हैं। यानी कि अपकमिंग डेज, यानी कि आपको पाँच फरवरी को किस तरह से मूवमेंट बनते हुए नजर आएंगे। यानी कि अगर मैं बात करूं आपसे नेक्स्ट वीक के बारे में कि नेक्स्ट वीक के अंदर सिल्वर के अंदर क्या मूवमेंट आप इसके अंदर एक्सेप्टेड कर सकते हैं, किस तरह से यहाँ पे आप मूवमेंट को कैप्चर कर सकते हैं। और अगर आप मेरे रेगुलर सब्सक्राइबर्स हैं तो मैंने आपसे प्रीवियस जो मेरे प्रिडिक्शंस हैं सिल्वर के बारे में, उसमें मैंने आपको क्लियर बताया था कि सिल्वर आपको सिल्वर आपको कहाँ पे मूवमेंट करा सकता है, ठीक है ना। तो मैंने इसमें आपको क्लियर बताया था कि यहाँ पे जो लेवल्स हैं, देखिए लेवल्स को समझिएगा कि मैंने आपको बताया था कि बहत्तर हज़ार आठ सौ का सबसे बड़ा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बना हुआ है सिल्वर के अंदर, और अभी तक उस रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं किया है सिल्वर ने। यानी कि सिल्वर इस रेजिस्टेंस के पास में आता है, वहाँ से फिर डाउनफॉल हो जाता है, यानी कि वीकनेस काफ़ी ज़्यादा है सिल्वर के अंदर। तो अब जानते हैं किस तरह से यहाँ पे आपको मूवमेंट बन सकते हैं पाँच फरवरी को, किस तरह से आप इसके अंदर ट्रेड बना सकते हैं, क्या इसके अंदर इफेक्ट पड़ेगा मार्केट का, ग्लोबल मार्केट का। और यहाँ पे आपको इंट्राडे शॉर्ट टर्म लेवल्स मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा, लेवल्स क्या बनेंगे शॉर्ट टर्म इंट्राडे के हिसाब से, पोजिशनल क्या लेवल बनेंगे यहाँ पे। तो गाइस वीडियो को शुरू से आखिर तक जरूर देखिएगा, वीडियो को मिस मत कीजिएगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस तो सब्सक्राइब कर लो एंड वीडियो को लाइक कर दो, ताकि आपको अलर्ट मैसेज आपके पास टाइम से पहुंच सके और आप उन अलर्ट लेवल्स के लिए सचेत हो जाओ, ठीक है ना गाइस। अब बात करते हैं गाइस यहाँ पे सिल्वर की। तो सबसे पहले मैं आपको डिस्क्लेमर दे दूं गाइस, यहाँ पे ये video only for educational purpose के तौर पर बनाई जा रही है। मैं यहाँ पर आपको किसी भी प्रकार का किसी भी प्रकार का बाई एंड सेल के बारे में रिकमेंडेड ना तो कभी करता हूँ गाइस यहाँ पे, और ना ही कभी करूँगा, ठीक है ना गाइस। प्रॉफिट एंड लॉस की आपकी स्वयं रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी यहाँ पे, ठीक है ना गाइस। तो let's see, अब जानते हैं यहाँ पे सिल्वर के बारे में। आपको स्टेप बाय स्टेप मैं आपको अलग-अलग टाइम फ्रेम पर आपको बताऊंगा किस तरह से यहाँ पे सिल्वर का मूवमेंट बना हुआ है, कहाँ तक जा सकता है। अगर मैं अपना इसके अंदर ओपिनियन बताऊं सिल्वर के अंदर, मुझे सिल्वर अभी बेरिश नज़र आ रहा है, बेरिश मूवमेंट के अंदर नज़र आ रहा है। यहाँ पे मैं सिल्वर के अंदर अभी बुलिश नहीं हूँ, और मुझे तो ऐसा लगता है कि यहाँ पे आपको सिल्वर के अंदर डाउन साइड के टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं अपकमिंग डेज़ के अंदर। कहाँ पे आप बाइंग कर सकते हैं ये आपको मैं बताऊंगा। सेल करना है तो कहाँ तक आप इसको सेल कर सकते हैं। Let's see, आइए चार्ट के ऊपर। गाइस जैसे कि आप देख रहे हैं ये मैंने वन वीक का चार्ट लगाया है, ये वन वीक का चार्ट है गाइस यहाँ पे। तो वन वीक का चार्ट आपको क्या बता रहा है, आप इस चीज़ को नोट कीजिएगा यहाँ पे कि वन वीक के चार्ट पे ये पोजीशन है, यहाँ पे आप चेक कीजिएगा, यानी कि बहत्तर हज़ार पाँच सौ साठ और बहत्तर हज़ार आठ सौ। ये बहुत मतलब ऐसा रेजिस्टेंस है गाइस ये कि अगर ये रेजिस्टेंस तोड़ना है ना सिल्वर के लिए, इसकी जो छींकें बाहर आ जाएंगी, ये बिल्कुल आ, सब इस चीज़ को समझिएगा। अगर ये लेवल ब्रेक करता है ना, फिर यहाँ से रॉकेट हो जाएगा ये। ये सोच के समझिएगा इस चीज़ को, इस रेजिस्टेंस को। जब तक सिल्वर बहत्तर हज़ार आठ सौ के रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं कर रहा है, जब तक ये मैं वन वीक की चार्ट, वन वीक के चार्ट के बारे में बात कर रहा हूँ यहाँ पे, और इंट्राडे के हिसाब से भी मैं आपको रेजिस्टेंस बताऊंगा, इंट्राडे के हिसाब से क्या रेजिस्टेंस है। तो अभी वन वीक के चार्ट पर आपको जो रेजिस्टेंस बनता हुआ नजर आ रहा है यहाँ पे बहत्तर हज़ार आठ सौ पचास और बहत्तर हज़ार आठ सौ। और अगर मैं स्मॉल रेजिस्टेंस की या स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की बात करूँ यहाँ पे तिहत्तर हज़ार छः सौ का सबसे बड़ा रेजिस्टेंस है यहाँ पे, यानी कि सिल्वर के अंदर तिहत्तर हज़ार छः सौ का सबसे बड़ा रेजिस्टेंस है सिल्वर के अंदर। और सपोर्ट के बारे में बात करूँ यहाँ पे गाइस, तो इकहत्तर हज़ार दो सौ का, जो कि मैंने पहले ही बताया था आपसे, जो मेरे प्रीवियस वीडियो हैं उसमें मैंने क्लियर बताया था कि इकहत्तर हज़ार दो सौ का सबसे अच्छा सपोर्ट मान करके चल सकते हैं सिल्वर के अंदर। तो अभी तक अगर, अगर आप वन वीक के चार्ट पे देखोगे तो कैंडल ने नीचे साइड में क्लोज नहीं किया है, विक बेशक बनाया नीचे साइड में, विक बना करके अप साइड में निकल गया फिर, लेकिन बॉडी क्लोज नहीं की है सपोर्ट के नीचे। अगर ये बॉडी सपोर्ट के नीचे क्लोज करता है, यानी कि प्रीवियस यानी कि फ्राइडे को, तो यहाँ पे अगर ये क्लोजिंग अगर यहाँ पे मिलती है आपको, यानी कि सत्तर हज़ार सात सौ के आसपास आपको यहाँ पे क्लोजिंग मिलती है बॉडी की, तो यहाँ पे फिर आपको नीचे साइड में बहुत अच्छा टारगेट मूव मिलने वाला था यहाँ पे, ठीक है ना गाइस। तो अभी बिल्कुल साइडवेज बिल्कुल फंसा हुआ है सिल्वर यहाँ पे, तो आप बिल्कुल ट्रैप मत होइएगा। तो यहाँ पे मैंने लॉन्ग टर्म के वन वीक के हिसाब से आपको सपोर्ट बताया, रेजिस्टेंस बताया। अब चलते हैं वन डे के चार्ट पर कि वन डे के चार्ट पर कैंडलों का जो रुझान है वो किस तरह बना हुआ है, ठीक है ना, और मार्केट का जो रुझान है वो किस तरह बना हुआ है, उस चीज़ को हम समझेंगे वन डे के चार्ट के ऊपर। तो यहाँ पे आप गाइस, मैं आपको क्लियर बता रहा हूँ इस चीज़ को, जैसे कि मैंने आपको वन वीक के चार्ट बताया था, अब मैं आपको वन डे के चार्ट पर समझाऊंगा इस चीज़ को। देखिए ये जो ये जो पैटर्न है इसको समझिएगा आप पहले। ये जो यहाँ पे इतना मूवमेंट बना है, यानी कि अगर मैं आपको यहाँ पे काउंट कर रहा हूँ डेज़ को, तो यहाँ पे जो काउंटिंग है ना डेज़ के हिसाब से तीन जनवरी से लेकर के और दो फरवरी, यानी कि पूरा एक महीना, पूरा एक महीना सिल्वर साइडवेज में ही घूमता रहा, ठीक है ना। यहाँ पे सिल्वर साइडवेज में घूमता रहा है। और अब एक, अब आप एक चीज़ नोट कीजिएगा यहाँ पे, इन इस ब्रैकेट के अंदर सबसे बड़ी जो बिग बार बनी है ना बेरिश की, वो ये वाली बनी है, यानी कि जो प्रीवियस वीक हमारा गया है, और इसकी क्लोजिंग बिल्कुल देखोगे ना आप दोनों तरफ है, यानी कि ऊपर से भी उतना ही वीक कटा हुआ है और नीचे से भी उतना ही वीक कटा हुआ है, ठीक है ना। तो क्लोजिंग देखे वन डे की यहाँ पे तो बिल्कुल ख़राब मूवमेंट है यहाँ पे। अगर गाइस यहाँ पे आप समूह, अब आप यहाँ लेवल्स नोट कीजिएगा, अब मैं आपको लेवल्स बताने वाला हूँ यहाँ पे लेवल्स क्या है। गाइस अगर मैं अपसाइड की यहाँ पे रेजिस्टेंस की बात करूँ, अगर बहत्तर हज़ार पाँच सौ, बहत्तर हज़ार पाँच सौ और बहत्तर हज़ार आठ सौ, ये दो रेजिस्टेंस है, नोट कीजिएगा यहाँ पे। अगर इन दोनों रेजिस्टेंस के ऊपर निकलता है सिल्वर, तो फिर आपको अप अपकमिंग जो टारगेट आपको मिलेंगे आपके लिए, फर्स्ट टारगेट क्या होगा गाइस, यहाँ पे फर्स्ट टारगेट होगा आपके लिए तिहत्तर हज़ार छः सौ का। फर्स्ट टारगेट आपके लिए तिहत्तर हज़ार छः सौ का और सेकंड टारगेट आपका जो होगा गाइस यहाँ पे यानी कि चौहत्तर हज़ार छः सौ का आपको टारगेट दिखाई देगा यहाँ पे, ठीक है ना गाइस। आपको दो टारगेट मैंने आपको बता दिए हैं। और गाइस आपको मैं एक चीज़ और बता दूं, अगर यहाँ पे अगर सिल्वर यहाँ पे तिहत्तर हज़ार छः सौ पचास के ऊपर निकलता है और यहाँ पे अच्छा सा सस्टेन करके दिखा सस्टेन करता है तो फिर आपको यहाँ पे माई पॉसिबल फिर आपको पिछहत्तर हज़ार तक के टारगेट आपको दिखाने में शर्माएगा नहीं सिल्वर, यहाँ पे फिर निकल जाएगा अप साइड में यहाँ पे, ठीक है ना गाइस। और यहाँ पे डाउन साइड की बात करें, अगर डाउन साइड में इकहत्तर हज़ार दो सौ का लेवल ब्रेक करता है, इकहत्तर हज़ार दो सौ और सेकंड जो सपोर्ट है इसका सत्तर हज़ार सात सौ, ये दो सपोर्ट हैं। अगर सत्तर हज़ार सात सौ से नीचे निकलता है सिल्वर तो फिर आपको कहाँ पे डाउन साइड में जो टारगेट मिलेंगे, यानी कि टारगेट तो क्या बोलूँ, फिर आपको सपोर्ट मिलेगा सीधा। कहाँ पे मिलेगा, फर्स्ट सपोर्ट कहाँ पे होगा, अड़सठ हज़ार का सपोर्ट मिलेगा फिर आपको, अड़सठ हज़ार नौ सौ। अड़सठ हज़ार नौ सौ का सपोर्ट क्यों मिलेगा इस यहाँ पे, वो इसलिए मिलेगा इस, अगर मैं चार्ट को यहाँ क्लोज करके बताऊँ आपको तो यहाँ पे सपोर्ट है, यानी कि सिल्वर के अंदर यहाँ पे सपोर्ट बना हुआ है, यानी कि यहाँ पे भी सपोर्ट और यहाँ पे भी सपोर्ट, और फिर यहाँ डाउनफॉल करेगा, फिर यहाँ सपोर्ट लेगा, फिर यहाँ से मूवमेंट बनाएगा अच्छे खासे। तो मैं सिल्वर के अंदर अभी बेरिश हूँ गाइस यहाँ पे, तो बेरिश का मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे मंडे को ही आपको ये लेवल्स मिल जाएंगे, लेकिन माई पॉसिबल यहाँ पे आपको लेवल्स जो सोचने चाहिए वो डाउन साइड के बारे में सोचना चाहिए। और जो यहाँ पे सेफ ट्रेडर हैं वो अभी अवॉइड कीजिएगा, आपको दो ही चीज़ों का वेट करना है, या तो यहाँ पे ब्रेकआउट मिले इसके ऊपर, या फिर यहाँ से डाउनफॉल करे और यहाँ पे सस्टेन करे, फिर यहाँ पे अप साइड के लिए टारगेट ले जाएँ। सेफ ट्रेडर के लिए ये है, जो रिस्की होते हैं वो रिस्की पोजीशंस को यहाँ पर, क्योंकि ये तो साइडवेज जोन बन चुका है, इसके अंदर तो ट्रेड लेना बिल्कुल ये समझना कि पैसे को कैपिटल को ख़राब करना है, ठीक है ना। इसके ऊपर निकलता है तो आप यहाँ पे बाइंग साइड में जा सकते हैं। और अगर यहाँ पे इस लेवल को ब्रेक करता है, जो मैंने आपको लेवल्स बताए हैं उन लेवल्स को ब्रेक करके डाउन साइड में निकलता है, तो फिर आपको इस ट्रेड लाइन का सपोर्ट लेता हुआ नजर आएगा, यानी कि फिर आपको यहाँ पे अड़सठ हज़ार नौ सौ का सपोर्ट लेता हुआ नज़र आएगा, ठीक है ना गाइस। यहाँ पे आपको यहाँ पे अड़सठ हज़ार नौ सौ का सपोर्ट लेता हुआ नज़र आएगा, नोट कीजिएगा इन लेवल्स को। और गाइस मैं आपको यहाँ पे जो चार्ट को थोड़ा क्लोज करके दिखाऊं तो आपको मूवमेंट समझ में आएंगे कि मूवमेंट किस तरह से बना हुआ है सिल्वर के अंदर। देखिए मैं पूरा आपको जो है ना पूरा मार्च 2023 का चार्ट दिखाऊंगा आपको मैं कि किस तरह से मूवमेंट है। अगर यहाँ पे आप 2023 का पूरा चार्ट देखोगे तो यहाँ पे फिर आपको है ना एक चीज़ नोट करना होगा कि ये जो मूवमेंट है, क्योंकि जब 2023 के अंदर मार्च के अंदर यहाँ सपोर्ट बनाया था तो अच्छा खासा मूव आपको अपसाइड में देखने को मिला था। और गाइस यहाँ पे जैसे ही सितंबर मंथ के बाद में, यानी कि अक्टूबर मंथ में यहाँ पे सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेने के बाद फिर यहाँ से अच्छा खासा आपको मूव देखने को मिला। और अब यहाँ पे डाउन साइड में बना हुआ है, यानी कि अगर मैं आपको ये भी दिखाऊं एक चीज़ कि यहाँ पे हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी बनता हुआ नज़र आ रहा है। क्यों आ रहा है वो आपको मैं दिखाऊंगा। यहाँ पे, यहाँ पे हेड एंड शोल्डर भी आपको पैटर्न नहीं आपको नज़र आ रहा होगा, ये वाला, ये वाला गाइस। तो यहाँ पे इसका भी ब्रेक डाउन हुआ है, ये भी क्लियर कंफर्मेशन है। और इसी के नीचे सस्टेन कर रहा है, यानी कि साइडवेज है, इसके रेजिस्टेंस के नीचे सस्टेन कर रहा है। तो क्लियर है कि गाइस यहाँ पे बेरिश मूवमेंट है, यहाँ पे सपोर्ट लेने के लिए सिल्वर आपको डाउन साइड में नज़र आएगा, ठीक है ना गाइस। ये था मैंने आपको जो बताया है, ये सिल्वर का मूवमेंट है नेक्स्ट वीक के लिए कि यहाँ पे किस तरह से यहाँ पे आप मूवमेंट को कैप्चर कर सकते हैं। गाइस यहाँ पे अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लो एंड वीडियो को लाइक कर दो, ताकि आपको नोटिफिकेशन अलर्ट मैसेज आपको मिल सके टाइम से। तो गाइस यहाँ पे मैं आपको क्लियर बता दूं कि सिल्वर को है ना, सिल्वर के अंदर आपको पैसा बहुत ही ज़्यादा बना के देगा अगर आप थोड़ा सा वेट करोगे सिल्वर के अंदर। देखिए अगर आप होच पोच की तरह काम करोगे ना सिल्वर के अंदर तो फिर आपका सब कुछ ले जाएगा। क्योंकि मैं आपसे प्री, अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब मेंबरशिप ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे मैं मार्केट का करंट अपडेट डालता हूँ। क्योंकि अगर आपने देखा होगा, अगर आप मेरे मेंबरशिप ज्वाइन किया होगा आपने, तो मैंने उसमें क्लियर बताया था कि आप यहाँ पे ट्रैप हो सकते हैं अपसाइड के लिए। और मैंने आपको ये जो बॉक्स आपको यहाँ बता रहा हूँ ना मैं, ये बॉक्स मैंने उसमें आपको पहले भी बता दिया है जो यूट्यूब मेंबरशिप ज्वाइन किया है कि इस बॉक्स पैटर्न के अंदर साइडवेज मार्केट रहेगा बिल्कुल, जो सिल्वर है साइडवेज रहेगा बिल्कुल। तो या तो फिर इसके ऊपर निकले कोई सस्टेन बार, अच्छा सा बार जो बिग बार बने या सस्टेन कैंडल बने अच्छा सा, तो जब ट्रेड बनाइएगा आप साइड में, या फिर नीचे साइड में निकलता है और यहाँ पे सस्टेन करता है, या फिर यहाँ से अप साइड में निकलेगा, तो आप ट्रेड जब बना सकते हैं यहाँ पे। तो दोनों तरफ का मैंने आपको मूवमेंट बता दिया है। तो फिलहाल में अभी तो सिल्वर को बेरिश ही मान के चलिएगा यहाँ पे, ठीक है ना गाइस। तो चलिए गाइस वीडियो में क्लोज करता हूँ। जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, एंड थैंक यू ट्रेडर्स।